कुछ नमस्कार हुआ दोस्तों मेरा नमज जाक शर्मा और वाकई में Greater Q&A के अंदर आपका जो है वो स्वागत है साथ से पहले दो में आप लोगों को थैंक्यू बोल देना चाहता हूँ 50,000 सस्क्राइबर्स के लिए 50,000 वाकई में बहुत थी ज्यादा बड़ा नमबर होता है और वो जो है अपन ने गेटर फैमिली ने जो है वो पार कर लिया है अभी जो चैनल है वो 52,000 सस्क्राइबर्स के कईब है और वाकई में बहुत ज़़ा special feel लगता है कि वाकई में 50,000 लोगों ने मेरा content देख के उसको पसंद करा और फिर वो लाल कलर का subscribe का button जो है वो डबाया It means a lot to me and I really want to thank you guys from the bottom of my heart 50K subscriber complete होते ही मैंने Instagram के बरे story डाले थी जहाँ पर आप जो है मुझसे questions पूछ सकते थे और आपने बहुत ज़़ा questions मुझसे पूछे हैं जिनको आज मैं इस वाली वीडियो के अंदर answer करूँगा तो एक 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 स्टार्ट करते हैं कि वहने session को से पहला question जो है वो पूछ रहा है Where do you get phones to review? तो वाकई में phones वगेरा जो है वो बहुत ज़्यादा आसानी से तो नहीं मिलते हैं आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने पड़ती है फोन्स वगेरा जोगाडने के लिए obviously मेरा channel जो है वो अभी तक इतना सदा बड़ा नहीं हुआ है कि मैं सारे के सारे latest से greatest phones को जो है वो खरीद लूँ फोन्स जो है वो एक एक लाग तक के आ रहे हैं 70-80,000 तक के आ रहे हैं note 10 वगेरा तो जहाद तर मैं अपने दोस्तों वगेरा से जो है फोन्स वगेरा जोगाड कर लेता हूँ और छोटे-मोटे 12-13,000 के phones हैं उनको मैं purchase करके review करके दूसरे market के अंदर second-end market के अंदर जो है वो sell कर देता हूँ तो अभी तक तो boat ऐसे ही चल रही है I hope so कि बहुत ज़ते जल्दी जो है condition improve हो पाए second question question नहीं है एक तरीके से compliment है congrats for new studio जैसे कि आप देख सकते हो पीछे की तरव जो है पूरा का पूरा studio जो है वो मैंने built कर लिया है अभी तक 100% ready नहीं है यसले मैंने कोई studio tour वगेरा नहीं बनाया अभी tables वगेरा वहां पर लगने बाकी है अभी PC वगेरा जो है मैं assemble करने के कोशिश करूँगा तो एक तरीके सा भी पूरा incomplete है setup अभी पूरा को पूरा setup नहीं हुआ है उसके पहले मैं अपनी छत्कियो पर वीडियो वगेरा जो है वो बनाता था तो उससे तो एक तरीके से अपग्रेड ही है तो जैसे studio जो है वो पूरा complete होता है मैं इसका studio tour ज़रू इंटर्शिप वगेरा और ट्रेनिंग वगेरा जो है वह बहुत ज़्यादा आती है तो उसके अंदर में अभी कुछ ज़्यादा बीजी चल रहा हूं वहीं पर ही रहता हूं तो फिर चैनल को जो है वह थोड़ा कम टाइम दे पा रहा हूं but still I will try to improve this एक बार ट्रेनिंग व वाकई में बहुत ज़्यादा इंट्रेस्ट आता है और बाइक और आटो मोबाइल एक तरीके से मेरे इंट्रेस्ट के सेक्टर में ही आते हैं मैं बहुत ज़्यादा फैन हूं आटो मोबाइल इंडस्ट्री का वह रोजाना के रोजाना नहीं नहीं टेक्निक्स नहीं नहीं मैं कॉलेज और अगला कॉशन यह है कि M.I.Band 4 जो है वो चाइने से मंगवाने का वर्थ है कि नहीं है तो मैं तो यही बोलूँगा कि M.I.Band 4 जो है जिसका मैंने भी लेटेस्ट रिव्यू करा था थोड़े टाइम पहले ही वो जो है वो N.F.C वाला वर्जन नहीं है और वो हुआ लोग आपकी कंडेशन से डिपेंड करता है लेकिन अगर आप इंतिजार कर सकते हो और बजट भी आपका टाइट है तो फिर मैं आपको यही करूंगा कि वेट करो इंडिया में रिलीज होने का क्योंकि वहां पे 5000 का मिल रहे तो इंडिया में रिलीज होने के बाद ल तो देखने को मिलेंगे ऑब बैग कर अगरpture já उने चानल की उपर बहुत जल्स जल्दी हो नए तरीखे कंटेंट आपको चैनल के उलुप देखने को मिलेंगे तो सब्सक्राइब कर लें ही तहा कि आपू कि तो इसचalinर वाओ इता बहूत ही जाधा ऑड़ इन्सपिरेशन तो खेर बहुत ही अलग चीज हो जाती है मेरा जो मेन मोटिव यही था कि I have to kill some time 12th class के बाद कॉले स्टार्ट होने से पहले मेरे पस जो बहुत जदा time था free time था and I just wanted to kill that time और उस वक जो है मैं MKBHD का चैनल जो है बहुत सदा देख रहा था अगला जो लास्ट कॉश्चन है वो है कि what do you think about OnePlus TV and the upcoming T-series T-series वाकि मैं OnePlus TV के उपर एक separate वीडियो वराने के सोच रहा था वो जो है working condition में भी है और OnePlus TV जो है वाकि मैं काफी ज़दा अच्छा TV है हाले कि first generation ना TV है OnePlus की तरफ से लेकिन फिर भी four sizes के अंदर available है अच्छे कासे panel है और एक तरीके से OnePlus को देखा जाए तो अच्छे कासे features वगेरा जो है अपने phones के अंदर डाल के देता है तो मैं यही expectation रहूँगा TV से भी कि smart TV होगा अच्छा कासा उसके अंदर UI वगेरा होगी पैनल वगेरा जो है वो अच्छी quality का use करेंगे और साथ ही साथ में बात करूं T series की तो 7T pro और 7T जो है वो अगले महीने ही release हो रहे है September के अंदर ही TV के साथ में I think so और मैं बस यही expectation रखता हूँ उनसे कि इसके अंदर wireless charging वगेरा यह लोग अच्छी तरीके से दे दें इस बार जो है थोड़ी से features को improve करते हैं इसलिए कि हर बड़ T series के अंदर करते ही हैं यह लोग कुछ rumors बोल रहे हैं कि 7 pro T के अंदर इन लोगों ने 5GB डालने की कोशिश कर रहे हैं तो बाकी में rumors वगया रहे हैं वह बहुत सब्सक्राइब हो रहे हैं हर जगह से बस phones के रिलीज होने का इंतिसार है और जैसे यह रिलीज होएंगे मैं को पूरी पूरी तरीके से खरीद के के रिव्यू करने की पूरी कुशिश करूंगा तो यही था ग्रेटर क्योंने सेशन आइपको यहली वीडियो पसंद आई हो आइपको के कॉश्चिंस के सवालों के जवाब जो हैं वो मिल गये हों एंड दिसमिस्ट्रियों साइन गभायों जेहिंग दुश्रियों से लो, प्संब आज च़ onder आंड का साइन आड कॉलें से लोग Quando में बआ सकत duyолों में जा लो हुल हुल